हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा हिंदी व्याकरण पढ़ने वाले हैं, जिसका टॉपिक है शब्द समूह के लिए एक शब्द। इसके पार्ट वन और पार्ट टू को हमने इससे पहले पढ़ा है, तो उस वीडियो के लिंक मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप वो वीडियो देख लें, फिर ये वीडियो को देखें। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। शब्द समूहों के लिए एक एक शब्द। फर्स्ट है जिसकी हद न हो, बेहद। रात में जो आकाश में चमकते हैं उसे क्या कहते हैं? तारे। जहाँ लोग मदिरा पीने जाते हैं, मदिरालय। अनुचित कार्य करने में होने वाला दुख, पछतावा। संपूर्ण विश्व जिसे हम ब्रह्मांड कहते हैं। जिसका अंत नहीं है, अनंत। जिससे परिचय नहीं है, अपरिचित। जिसका आधार नहीं है उसे हम निराधार कहते हैं। ज्योति से पूर्ण, ज्योतिर्मय। पश्चिम और उत्तर के बीच की दिशा, वायव्य। ये हमने रेडियम की आत्मकथा में भी पढ़ा था ये शब्द वायव्य, जिसका अर्थ होता है पश्चिम और उत्तर के बीच की दिशा। जो सहा न जाए उसे कहते हैं असह्य। जहाँ जल नहीं है, निर्जल। विशाल रेतीला क्षेत्र, मरुभूमि। वह समय जब सब कुछ नष्ट हो जाता है, प्रलय। कुछ समय बाद इसे हम कहते हैं कालांतर। पूरी तरह डूबा हुआ जिसे हम निमग्न कहते हैं। खान से उत्पन्न खनिज। अधिक समय तक साथ देने वाला उसे हम कहते हैं चीरसंगी। विज्ञान का पंडित, वैज्ञानिक। जो किसी की अनिकृति अनुकृति न हो, मौलिक। देवताओं का राजा इंद्र। वह पत्थर जिसके स्पर्श से सोना, लोहा भी सोना बन जाता है, वो कौन सा है? पारस। बहुत मूल्य वाली, बहुमूल्य। काम में आने लायक, उपयोगी। वह घाव जिससे मवाद निकलता हो, नासूर।
उसी समय जिसे हम तत्काल भी कहते हैं, जो कद्र करता है कद्रदान, जानने की इच्छा जिज्ञासा, संपूर्ण त्याग जिसे हम परित्याग भी कहते हैं, वह व्यवस्था जिसमें मनुष्य के वन में जाकर रहने का विधान हो, जिसे हम क्या कहते हैं, वानप्रस्थ। पत्थर पर खुदा हुआ प्राचीन लेख जिसे हम कहते हैं शिलालेख, जिसका अपमान किया गया हो उसे हम कहते हैं अपमानित। जिनकी भावनाओं का कोई महत्व न हो उसे हम कहते हैं विचारहारा। बलपूर्वक हरण करना या ले जाना उसे हम कहते हैं अपहरण। युद्ध में स्थिर रहने वाला जिसे हम कहते हैं युधिष्ठिर। जिसका कोई उद्देश्य न हो उसे हम कहते हैं निरुद्देश्य या दिशाहीन। जो दाएँ और बाएँ दोनों हाथों से बाण चलाने में समर्थ हो उसे हम कहते हैं सव्य सांची। दो भिन्न जातियों के स्त्री पुरुष द्वारा संतान होने की स्थिति जिन्हें हम कहते हैं वर्ण संकरता। भवन आदि बनाने से पहले नींव में पत्थर रखने की क्रिया जिसे हम कहते हैं शिलान्यास। तो ये जैसे आप देख भी सकते हैं कि अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, तो ये आपके एग्ज़ाम में भी पूछे जाते हैं। तो ये हमें ध्यान में रखना है कि किन किन शब्दों से बने उसे हम क्या कह सकते हैं एक शब्द में। नेक्स्ट अगर हम देखें उदाहरण में, वो है यज्ञ में आहुति देने वाला जिसे हम होतार भी कहते हैं। बांस की तिल्लियों से बना पर्दा जिसे हम चिक कहते हैं। बलिदान के पंथ पर चलने वाला व्यक्ति जिसे हम क्या कहते हैं, बलिपंथी। यज्ञ में डाली जाने वाली हवन सामग्री जिसे हम कहते हैं यज्ञ धूप, जो कि आप यज्ञ में भी देख सकते हैं कि यज्ञ धूप डाली जाती है। तो ये जो सामग्री होती है, ये जो सामान होता है, उसे हम कहते हैं यज्ञ धूप। जिसका अंत ना हो उसे हम कहते हैं अनंत। जिस स्त्री का विवाह ना हुआ हो उसे हम कहते हैं अनब्याही। जिसकी शादी नहीं हुई हो उसे हम कहते हैं अनब्याही। साधना करने वाला को हम कहते हैं साधक। जिस लोक के बारे में जानकारी ना हो उसे हम क्या कहते हैं, अज्ञात लोक। अज्ञात का अर्थ ही होता है अज्ञात, ज्ञात अर्थात जानकारी होना, अ जुड़ जाता है तो होता है अज्ञात, अज्ञात अर्थात जानकारी नहीं होना। तो ऐसे लोक के बारे में जिसकी जानकारी आपको नहीं है उसे हम क्या कहते हैं, अज्ञात लोक।
स्वप्न देखने वाला स्वप्नदर्शी, जिसका कोई मालिक ना हो वो होता है लावारिस। जिसका कोई परिचय ना हो वो होता है अपरिचित। जो कहा न गया हो वो होता है अनकहा। जैसे हम किसी भी शब्द का प्रयोग, जैसे किसी सेंटेंस में हम अनकहे का प्रयोग करते हैं कि जिसके बारे में कुछ कहा नहीं गया है, ये अनकही बातें हैं जिसके बारे में कुछ कहा नहीं गया है। उसी प्रकार से नेक्स्ट देखते हैं, देखने की प्रबल इच्छा कौतूहल। जिसके पंख कट गए हों उसके कहते हैं पंख कटा। मनमानी कीमत पर सामानों के खरीदने बेचने का कारोबार क्या कहलाता है? काला बाजार, जो कि बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। अधिक उम्र वाला बुजुर्ग, जिसे हम कहते हैं बुजुर्ग। फूलों से बनाया गया गुच्छा, जिसे हम कहते हैं गुलदस्ता। फब्ती कसने में चतुर व्यक्ति, जिसे हम कहते हैं फिकरा परस्त। मेहनत के बदले में मिलने वाली रकम, जिसे हम कहते हैं मेहनताना। जो भी आप नौकरी करते हो तो आप मेहनत करते हो तभी आपको पैसा मिलता है, ऐसे ही नहीं मिलता है, तो वो क्या कहलाता है? मेहताना। अपराध नियंत्रण का एक कानून, जिसे हम मिशा कहते हैं। जिसके आने की तिथि तय ना हो उसे हम अतिथि कहते हैं। घर के पीछे की खुली जगह, जिसे हम पिछवाड़ा कहते हैं। दिन का मध्य भाग, जिसे हम मध्याह्न कहते हैं। जो खोखला ना हो उसे हम ठोस कहते हैं। चिड़ियों का घास फूल का घर, जिसे हम घोंसला कहते हैं। जिसे देश निकाले का दंड मिला हो उसे हम कहते हैं निर्वासित। जिसको देश से निकाल दिया गया हो तो उसे हम क्या कह सकते हैं? निर्वासित। निर्वासित अगर कहा जाए, जिसका मतलब ही होता है कि देश से निकाला हुआ। जीवन भर साथ साथ चलने वाली स्त्री, जिसे हम क्या कहते हैं? सहचारिणी। हमेशा आपके साथ में चलने वाली स्त्री वो कहलाती है सहचारिणी। सह अर्थात साथ में। नेक्स्ट है एक ही निष-, एक ही में निष्ठा रखने वाला एकनिष्ठ। दरवाज़ा खटखटाने की क्रिया, इसे हम क्या कहते हैं? दस्तक देना। जैसा कि हम एक और जन्मदिन में भी देखे थे कि कैसे दस्तक दिया जा रहा है, मतलब दरवाज़ा खटखटाने की जो क्रिया की जा रही है उसे हम कहते हैं दस्तक देना, खटखटाना। जल में डूबा हुआ, जिसे हम कहते हैं जल प्लावित। राज्य का सबसे बड़ा अधिकारी क्या कहलाता है? राज्यपाल। और राज्य का सबसे बड़ा अधिकारी भी राज्यपाल होता है, ना कि मुख्यमंत्री। ये हमें ध्यान में रखना है।
धनुष को धारण करने वाला जिसको कहते हैं हम धनुर्धर। दिन भर करने की क्रिया जिसे हम कहते हैं दिनचर्या। खराब दिन जिसे कहते हैं दुर्दिन। पेड़ पौधे और घास से हरी ज़मीन का नज़ारा जिसे हम कहते हैं हरियाली। मौसी का घर मौसियान। पत्नी के पिता का घर जिसे हम पीहर या मायका भी कहते हैं। ईश्वर द्वारा विशेष रूप से दिया गया इसे हम कहते हैं ईश्वर प्रदत्त। जो खून से लथपथ हो उस, जो खून से लथपथ हो उसे हम क्या कहते हैं? रक्त रंजित। यहाँ पर ये से लथपथ, ये यहाँ पे तीन कट हो जाएंगे तो यहाँ होगा जो खून से लथपथ हो उसे हम कहते हैं रक्त रंजित। स्वीकृति के रूप में हकारात्मक स्वर जिसे हम हुंकारी कहते हैं। जहाँ तीन रास्ते मिलते हों उसे हम त्रिराहा कहते हैं। पैरों के चलने की आवाज़ जिसे हम आहट कहते हैं। तो इस प्रकार से हमने देखा कि अनेक शब्दों के बदले एक शब्द या शब्द समूह के लिए एक शब्द पढ़ा। ये हमें ध्यान में रखना है किस कि किसे हम क्या कहते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो में जितने भी हमने पढ़े हैं वो समझ में आया होगा, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.